Welcome to my channel DebitYourKnowledge. आज हम सीखेंगे कि पे फिक्सेशन कैसे होता है on promotion under 7 CPC। देखिए, पे फिक्सेशन जो होता है promotion पर, वो इस दो चीज़ों पे डिपेंड करता है आ, कि आप अपना जो पे फिक्सेशन है डेट ऑफ promotion से करवाना चाहते हैं, मतलब कि आप अपनी बेसिक सैलरी जो डिसाइड करवाना चाहते हैं जिस दिन आपका promotion होता है, जिस तारीख को आपका promotion होता है उस डेट से करवाना चाहते हैं, या from the date of next increment से करवाना चाहते हैं। ठीक है, देखिए, जब एम्प्लॉय का promotion होता है तो उसे एक महीने का समय दिया जाता है ये डिसाइड करने के लिए वो अपनी जो बेसिक सैलरी है कैसे फिक्स करवाना चाहता है, जिस दिन उसका promotion हो रहा है उस डेट से, या फिर जो उसका नेक्स्ट increment होगा उस डेट से। ठीक है, अब हम केसेस समझते हैं एग्जाम्पल्स के साथ। तो केस नंबर वन आता है, यदि एम्प्लॉय चुनता है कि वो अपना pay fixation date of promotion से करवाना चाहता है तो आप कैसे करेंगे। समझ लीजिए कि मेरा लेवल थ्री है और मुझे बेसिक सैलरी फ़िलहाल पच्चीस हज़ार दो सौ रुपये मिल रही है। मेरा promotion दस मई दो हज़ार इक्कीस को हो रहा है, जो कि लेवल फोर हो जाएगा। क्वेश्चन समझ में आ गया। और यहाँ पे मैंने पे मैट्रिक्स का थोड़ा सा स्निप करके फ़ोटो लिया है, तो आप ये भी टेबल पे भी ध्यान रखिएगा। तो लेवल थ्री के हिसाब से मुझे फ़िलहाल पच्चीस हज़ार दो सौ रुपये मिल रहे हैं। यहाँ पे गिवन है पच्चीस हज़ार दो सौ, ये मेरी करंट बेसिक सैलरी है। अब मैंने सुना है कि भाई मुझे पे फिक्सेशन करवाना है डेट ऑफ promotion से, तो क्या होगा, जो मुझे जो मेरा करंट लेवल है लेवल थ्री, उसमें मुझे एक increment दे दिया जाएगा। एक increment देने के बाद मेरी बेसिक सैलरी कितनी हो जाएगी, छब्बीस हज़ार रुपये। समझ में आ गया। जो आपका करंट लेवल है आप उसमें एक increment दीजिए, उसके बाद जो अमाउंट आता है उसको आप प्रमोशनल लेवल पे सर्च करें। तो यहाँ पे मेरा प्रमोशनल लेवल कौन सा है, लेवल फोर है। फिर मैं छब्बीस हज़ार को लेवल फोर में ढूंढूंगी और फिलहाल आप देख सकते हैं कि लेवल फोर में छब्बीस हज़ार अवेलेबल नहीं है। अगर छब्बीस हज़ार छब्बीस हज़ार अवेलेबल नहीं होता तो हम उसका नेक्स्ट हायर वाला ले लेते हैं जो कि है छब्बीस हज़ार तीन सौ। तो मेरी बेसिक सैलरी छब्बीस हज़ार तीन सौ हो जाएगी। कौन सी डेट से, जिस दिन से मेरा promotion हो रहा है जो कि है दस मई दो हज़ार इक्कीस। सिंपल सी बात यह है कि जो भी आपका करंट लेवल है और आपने डेट ऑफ promotion से अपना पे फिक्सेशन करवाना चाहते हैं, तो जो आपका करंट लेवल है उसमें आप अपने आप को एक increment दीजिए और फिर जो भी increment के बाद जो अमाउंट आता है उस अमाउंट का प्रमोशनल लेवल पे देखिए। प्रमोशनल लेवल का मतलब वो लेवल जिसमें आपका promotion हो रहा है, उस लेवल पे वो अमाउंट लोकेट करें। अगर वो सेम अमाउंट मिल जाता है तो फिर वही आपकी बेसिक सैलरी होगी promotion की डेट से। अगर वो अमाउंट नहीं मिलता तो उसका जो नेक्स्ट हायर वाला होता है, जैसे इस केस में छब्बीस हज़ार नहीं था अवेलेबल तो छब्बीस हज़ार तीन सौ हो गया, तो मेरी बेसिक सैलरी छब्बीस हज़ार तीन सौ हो जाएगी from the date of promotion. I hope आपको ये केस समझ में आ गया हो। अब नेक्स्ट केस देख लेते हैं, pay fixation from the date of next increment. इसका मतलब क्या है कि जो एम्प्लॉय है promotion की डेट से अपना पे फिक्सेशन नहीं करवाना चाहता, वो अपना pay fixation date of next increment से करवाना चाहता है। मतलब कि जब उसका increment का डेट होगा उस दिन से वो अपना पे फिक्सेशन करवाना चाहता है। ठीक है, तो एग्जाम्पल हम वही सेम ले रहे हैं कि करंट लेवल लेवल थ्री है और बेसिक सैलरी twenty five thousand two hundred है, पे मैट्रिक्स में आप दे सकते हैं, और promotion डेट जो है टेंथ मई ट्वेंटी ट्वेंटी वन है, पर वो अपना जो pay fixation है टेंथ मई 2021 से नहीं करवा रहा, वो अपना pay fixation date of next increment से करवा रहा है, उसका promotion लेवल फोर में हो जाएगा। अब इस केस में देखते हैं कि pay fixation कैसे होगा। देखिए, जैसा मैंने बताया था कि अभी जो मेरा करंट लेवल है, जो फिलहाल मेरा लेवल चल रहा है वो लेवल थ्री है, जिसमें मुझे बेसिक सैलरी पच्चीस हज़ार दो सौ रुपये मिल रही है। तो हम इस केस में क्या करेंगे, दो इंक्रीमेंट्स देंगे एक जुलाई 2021 को। एक जुलाई 2021 को क्यों देंगे, क्योंकि वो increment की डेट होती है। तो एक जुलाई 2021 को हम उसे करंट लेवल पे, मतलब कि लेवल थ्री पे दो promotion, दो increment दे देंगे, दो promotion नहीं सॉरी, दो increment दे देंगे। जैसा कि आपने प्रीवियस केस में देखा था कि हमने उसमें सिर्फ एक increment दिया था करंट लेवल पे, पर इस केस में हम दो इंक्रीमेंट्स देंगे करंट लेवल पे। अब मैं दो increment दे, दे दूंगी तो सेवन्थ पे मैट्रिक्स के हिसाब से मेरी बेसिक सैलरी कितनी हो जाएगी, ये मेरा फर्स्ट increment हो गया छब्बीस हज़ार, सेकंड increment हो गया छब्बीस हज़ार आठ सौ। तो मतलब कि मैं छब्बीस हज़ार आठ सौ कंसिडर करूँगी दो इंक्रीमेंट्स के बाद। तो छब्बीस हज़ार आठ सौ मैंने यहाँ पे लिख के दिखाया आपको। अब हम यही सेम अमाउंट अपने प्रमोशनल लेवल पे देखेंगे, जो कि मेरा लेवल फोर है, ठीक है। अब हम छब्बीस हज़ार आठ सौ अपने लेवल फोर में देखेंगे कि ये अमाउंट अवेलेबल है या नहीं। अगर हमारे लेवल फोर के स्केल में ये अमाउंट अवेलेबल नहीं है तो हम इसका नेक्स्ट हायर वाला लेंगे और अपनी बेसिक सैलरी फिक्स करेंगे। अब देखिए लेवल फोर में छब्बीस हज़ार आठ सौ अवेलेबल नहीं है, छब्बीस हज़ार तीन सौ अवेलेबल है जो कि हम नहीं ले सकते। तो छब्बीस हज़ार आठ सौ अवेलेबल नहीं है तो हम इससे ज़्यादा वाला लेंगे जो कि हो जाएगा सत्ताईस हज़ार सौ रुपये। तो मतलब मेरी बेसिक सैलरी सत्ताईस हज़ार सौ हो जाएगी कब से, एक सात दो हज़ार इक्कीस से, जो कि मेरी increment डेट है, ठीक है। आपने डिफरेंस देखा कि उसमें promotion डेट से हो रहा था, उसमें दस मई 2021 से एम्प्लॉय को बेसिक सैलरी बढ़कर मिल रही थी, पर यहाँ पे उसने अपना pay fixation एक सात दो हज़ार इक्कीस से करवाया है, जो कि उसकी promotion डेट है। अब एक और पॉइंट है जो मैं यहाँ पे बताना चाहती हूँ। आपके दिमाग में क्वेश्चन आ रहा होगा कि जो मेरी promotion डेट से लेके जो increment की डेट तक, मतलब कि दस पाँच से मेरा promotion हुआ है और तीस छः दो हज़ार इक्कीस तक मुझे कितनी बेसिक सैलरी मिलेगी, ठीक है। एक सात दो हज़ार इक्कीस से तो मैंने आपका कैलकुलेशन बता दिया कि कैसे करना है, नेक्स्ट increment डेट से वो अपना pay fixation करवाना चाहता है एम्प्लॉय। पर 10 मई 2021 जब मेरा promotion की डेट है और 30 छः 2021 तक क्या मुझे बेसिक सैलरी पच्चीस हज़ार दो सौ ही मिलती रहेगी लेवल थ्री के हिसाब से या बढ़ के मिलेगी? देखिए बढ़ के मिलेगी, कैसे मिलेगी ये भी बता देती हूँ। जैसा मैंने आपको बताया था कि लेवल थ्री में आपकी बेसिक सैलरी पच्चीस हज़ार दो सौ है फिलहाल। अगर आप अपना pay fixation the date of next increment से करवाते हैं तो जब promotion डेट से लेकर increment का वो जो पहले वाला दिन पीरियड होता है, ये जो पीरियड है आप देख रहे हैं, ये मेरी डेट ऑफ promotion से लेकर और तीस छः दो हज़ार इक्कीस तक है, मतलब ये एक दिन पहला वो वाला है आ, जो increment से एक दिन पहले वाला दिन है, ठीक है, उसमें आपको सैलरी पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपये मिलेगी, आपकी बेसिक सैलरी पच्चीस हज़ार पाँच सौ मिलेगी, पच्चीस हज़ार दो सौ नहीं होगी। और ये पच्चीस हज़ार पाँच सौ कैसे आया? पच्चीस हज़ार दो सौ का ही हम लेवल फोर में अमाउंट लोकेट करेंगे। अगर वो अमाउंट अवेलेबल है तो पच्चीस हज़ार दो सौ ही आपको मिलती रहेगी, अगर वो अमाउंट अवेलेबल नहीं है तो उससे ज़्यादा वाला आपको बेसिक सैलरी मिलेगी, जो कि हो जाएगा पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपये। I hope आपको pay fixation करना समझ में आ गया हो।
अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल DebitYourKnowledge. अगर कोई भी फिर भी कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं क्लियर करने की कोशिश करूँगी। Thank you very much, bye bye.